जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्य लाडो लाडो, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel commando academy में। दोस्तों ये video स्पेशली CRPF की भी आप सभी को पता है कि नई वैकेंसी है ट्रेडमैन और टेक्निकल की, उसको लेकर बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट भी है और मैंने भी स्पेशली बोला है कि फॉर्म भरने से पहले ये video मेरा जरूर देख लेना ताकि आपको पता रहे कि आप जिस डिपार्टमेंट में जा रहे हो उसमें क्या होगा। आप सभी को पता है मैं CRPF में अपनी सेवाएं दे चुका हूँ, तो इसके बारे में मुझे पूरा भली बात पता है कहाँ क्या होता है। बाद में लोग बाहर बहुत हवा करते हैं, यूं हो जाएगा ट्रेडमैन से आप ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो पहली चीज तो आप ये कर क्लियर कर लेना इस video में कि ट्रेडमैन से आप किस किस डिपार्टमेंट में जा सकते हैं, टेक्निकल से आप किस किस डिपार्टमेंट में जा सकते हैं, जा भी सकते हैं या नहीं भी जा सकते हैं। प्लस ट्रेडमैन क्या कोबरा कमांडो बन सकता है या किसी भी CRPF की कमांडो फोर्स में जा सकता है कि नहीं जा सकता, या टेक्निकल वाला बंदा जा सकता है कि नहीं जा सकता, इस पर यह पूरा का पूरा video है। साथ ही आप सभी को बता दूं, अभी जैसे इसमें पेपर होगा, बाद में आपका ट्रेड टेस्ट भी होगा, तो इसीलिए हमने एक बेस लॉन्च किया, रक्षक बेस। ये आपको Commando Academy की एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। तो इसमें अभी हम आपको जब तक जुलाई में आपका पेपर नहीं होता तब तक पूरा पेपर की तैयारी कराएंगे और बाद में बिल्कुल ट्रेड की तैयारी बिल्कुल फ्री कराएंगे, जिस भी आप ट्रेड में है उसकी। तो ये बेस लॉन्च किया हमने CRPF के लिए। तो जो भी बच्चे CRPF का फॉर्म भरने वाले हैं ट्रेडमैन और टेक्निकल के लिए, वो इस बेस के माध्यम से हमारे साथ जुड़ सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं बहुत ही शानदार सी अपनी। ठीक है लाडलो, अगर आपको इसको कुछ डेमो देखना है तो इसकी कुछ पीडीएफ फाइल हमने Commando Academy के टेलीग्राम ग्रुप में डाली है, वहां जाके आप वो पीडीएफ फाइल देखिए, आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार से तैयारी होती है। ठीक है, अब मैं आपको जो जानकारी देने जा रहा हूं, ध्यान रखिएगा ये हवाई बातें नहीं है, क्योंकि मैं CRPF पे रह चुका हूं तो मुझे इसके बारे में पूरा भली बात पता है। देखिए, आप अगर ट्रेडमैन से जाते हैं तो ट्रेडमैन से पहले बात हो कि आपके जो लगेगा वो सीटीजीडी ही लगेगा। मैं आपको बता दूं सीटीजीडी यानी कांस्टेबल जीडी, यानी ट्रेडमैन से अगर आप जाते हो तो सिपाही में और आप में ज्यादा फर्क नहीं है, सिर्फ ये है कि आप ट्रेडमैन है। ट्रेडमैन में क्या नहीं होता है, प्रमोशन नहीं होता है। क्या नहीं होता ट्रेडमैन से? प्रमोशन नहीं होता। कैसे? जैसे कोई भी कांस्टेबल जाता है जैसे बाकी जीडी एस जीडी के थ्रू, तो वो 18 साल बाद में या 17 साल बाद में हवलदार बन जाता है। लेकिन ट्रेडमैन में आपकी पेमेंट तो बढ़ेगी हर साल जैसे बाकी सबकी बढ़ती है वैसे, लेकिन आप हमेशा जैसे मान लो अगर कुक में लगे आप उदाहरण के लिए, तो कुक ही रहोगे, चाहे आप 35 साल सर्विस कर लो चाहे 40 साल सर्विस कर लो। ये नहीं होगा कि आप कभी कुक में हवलदार बन जाओगे या एसआई बन जाओगे, ऐसा कभी नहीं होगा। यानी अगर आप मान लो बार बार लगे तो बार बार ही रहोगे जब तक आप उस सर्विस में रहोगे। ट्रेडमैन में कोई भी प्रमोशन नहीं होता है, पेमेंट का प्रमोशन जैसे बाकी डिपार्टमेंट सिपाही का होता है वैसे ही आपका होता है। यह सबसे बड़ी कमी है ट्रेडमैन की, कि जैसे मान लो कांस्टेबल गया वो एक दिन हवलदार, हवलदार से एएसआई, एएसआई से एसआई बन जाता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, अगर आप कुक से भर्ती हुए तो जिंदगी भर आपको कुक वाला काम ही करना पड़ेगा। अब साथ ही एक चीज अलग है कि हां, आप ट्रेडमैन से अगर तैयारी करते हैं पेपर की तो क्या बन सकते हैं। देखो, आप एसआई बन सकते हैं, यानी सब इंस्पेक्टर में जा सकते हैं, आप हेड कांस्टेबल जा सकते हैं। बहुत सारे बच्चे बोले कि सर ट्रेडमैन से हम वापस कांस्टेबल जा सकते हैं, नहीं, आप सेम रैंक पर नहीं जा सकते, क्योंकि ट्रेडमैन का जो बेसिक पे है ना लाडलो वो है इक्कीस हजार सात सौ और सिपाही का भी बेसिक पे कितना है इक्कीस हजार सात सौ, यानी सेम रैंक में आप बदलाव नहीं कर सकते। तो इसलिए आप एससीएम में जा सकते हैं, यानी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में जा सकते हैं। तो आप एचसीएम यानी हवलदार बन सकते हो, और मिनिस्ट्रियल नहीं सिर्फ एससी यानी हवलदार के लिए भी टेस्ट होता है डिपार्टमेंट में। वो कब होता है? वो होता है चार साल की आपकी सर्विस कंप्लीट होने के बाद में। या आप एसआई जा सकते हैं, डीएसपी भी आप बन सकते हैं, असिस्टेंट कमांडेंट जिसको बोलते हैं, वो भी आप बन सकते हैं ट्रेड से, बिल्कुल बन सकते हैं। दूसरी बात, एक आपका डाउट रहता है कि सर हम इससे ट्रेड से क्या कमांडो फोर्सेस में जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं। किसी भी ट्रेड से आप कोबरा कमांडो में जा सकते हैं या एनएससी में जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। ट्रेडमैन इन कमांडो फोर्सेस में रहते हैं, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि कब आप एसआई बन सकते हैं ट्रेड से और कब आप हवलदार बन सकते हैं या आरओ में जा सकते हैं, रेडियो ऑपरेटर में, उसमें भी जा सकते हैं। कब जा सकते हैं? आपकी एक साल की ट्रेनिंग और उसके बाद में तीन साल की आपकी नौकरी, कुल मिलाकर जब आपकी चार साल की नौकरी हो जाती है, कितने साल की? चार साल की जब आपकी नौकरी हो जाती है, उसके बाद में डिपार्टमेंटली एक एग्जाम होता है, वो बाहर नहीं होता, डिपार्टमेंटली एग्जाम होता है, उसमें फिजिकल भी होता है, रिटर्न एग्जाम भी होता है, मेरिट भी आती है। उसके माध्यम से आप एसआई भी बन सकते हैं, हवलदार भी बन सकते हैं, हवलदार मिनिस्ट्रियल में भी जा सकते हैं, और डीएसपी का भी उसमें एग्जाम होता है तो उसमें भी जा सकते हैं आगे के पड़ाव। ठीक है लाडलो, तो ट्रेडमैन वो आप पे डिपेंड करता है कि आप ट्रेड में रहोगे जिंदगी भर या और भी कुछ बन सकते हो। तो ट्रेड आप ज्वाइन कर सकते हो, कोई संदेह नहीं, बहुत अच्छा होता है, आपके लिए एक रोजगार का माध्यम भी है, और अगर आप में टैलेंट है तो आप आगे जाके ट्रेड से बहुत कुछ कर सकते हो जीवन में। ठीक है लाडलो, और भी कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए इस भर्ती से संबंधित, आपको एडी से चोटी तक की सारी चीजें बताने के लिए तैयार हूं मैं। कमेंट में आप लिखिए, मैं आपके क्वेश्चनों का आंसर दूंगा। जय हिंद, जय भारत।